ये मेरे पास आज हरी प्याज है और इस हरी प्याज को मैंने धो के साफ़ करके इस तरह से काट लिया है और काटने के बाद मैं इससे बनाऊँगी एक अच्छा सा ब्रेकफास्ट। उसके लिए मैंने एक बाउल लिया है और बाउल में मैंने वन फोर्थ कप मैदा ली है और वन फोर्थ कप ही अरारोट लिया है। आप चाहें तो चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हो या फिर गेहूँ का आटा भी यूज़ कर सकते हो। और इसमें हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग ही मैंने नमक लिया है। इसमें आप हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हो और लहसुन का भी पेस्ट यूज़ कर सकते हो, पर मैंने यहाँ नहीं किया है। फिर इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक घोल तैयार करेंगे। अगर आप मेरे YouTube चैनल पर मेरी वीडियो देख रहे हो और नए हो तो मेरी वीडियो को सब्सक्राइब करना और लाइक शेयर ज़रूर करना, अच्छे अच्छे कमेंट्स करना। अब ये सारी प्याज जो मैंने काटी थी वो इस घोल में डाल दी है और अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। जब तक ये मिक्स हो रहा है तब तक आप अच्छे अच्छे कमेंट कीजिए मेरे को। और इंस्टाग्राम और फेसबुक पर अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो फॉलो कीजिए। अब ये मैंने तेल गरम होने रख दिया है, गैस को मीडियम फ्लेम पे कर दिया है और एक एक करके इसमें ये मैं spring onion डाल रही हूँ और इसे फ्राई कर रही हूँ। आप चाहे तो एक बार में फ्राई कर सकते हो इसको। अगर आपको अभी नहीं खाने हैं, किसी और के लिए बना के रखने हैं, जैसे कि आपकी किटी पार्टी है या छोटा मोटा कोई फ़ंक्शन है या बच्चों का बर्थडे है, तो आप इसको डबल फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। और आप भी खाइए, दूसरों को भी खिलाइए। और ये बहुत ही कुरकुरे क्रिस्पी बनते हैं, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप और इसे हम शेजवान चटनी के साथ सर्व करेंगे। आप चाहे तो कोई भी केचप या हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो। आप खाइए और दूसरों को भी खिलाइए। आप खुश, मैं भी खुश।